जय श्री राम। 2020 व्यतीत होने को है, 2021 का आगमन होने को है। 2020 ने बहुत सारी अच्छी और बुरी यादें प्रदान की है। 2021 हमें क्या देने वाला है और कैसे इसको सुंदर बनाना है, आज इसी पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। हम स्टार्ट करते हैं जनवरी से। ज, अगर इस पर हम पहले थोड़ा सा ग्रहों का विश्लेषण कर लेते हैं। आपके केतु का गोचर आपके तृतीय भाव में होगा, राहु आपके भाग्य भाव में गोचर करेंगे, दोनों अपने आप में उच्चस्थ होंगे। पंचम भाव में गुरु और शनि का गोचर निश्चित रूप से आपके में रहने वाला है। मंगल का गोचर जनवरी माह में देखा जाए तो आपके अष्टम भाव में रहने वाला है, जो कि बहुत अच्छा आपके लिए नहीं है। लेकिन उसके बाद 21 फरवरी तक अगर उठा करके 21 फरवरी को मंगल का जो गोचर है वो पहुंच जाएगा आपके वृष राशि के अंतर्गत। 21 फरवरी को वृष राशि में चले जाएंगे मंगल। वृष राशि में मंगल आपके भाग्य स्थान में पहुंच जाएंगे। उसके बाद अप्रैल में 21 फरवरी से लेकर के 13 अप्रैल के बीच में, 21 फरवरी से और 13 अप्रैल के बीच में मिथुन राशि में जो है वो मंगल का समावेश हो जाएगा। जनवरी माह आपके लिए एक सुंदर महीना है। किस प्रकार से सुंदर है? भूमि खरीदना चाहते हैं, वाहन खरीदना चाहते हैं, फ्यूचर प्लानिंग करना चाहते हैं, जनवरी माह में किया गया फ्यूचर प्लानिंग आपको असफलता नहीं देगा। जनवरी माह में किया जाने वाला फ्यूचर प्लानिंग आपको निश्चित रूप से बहुत अच्छे रिजल्ट प्रदान करने वाला है। तो इस माह में भविष्य को लेकर के प्लानिंग करें। लेकिन आपको हर बुधवार को, आपके राशि स्वामी कौन है? बुध हैं। बुध को प्रसन्न करना आपके लिए बहुत फायदेमंद है। बुध प्रसन्न कैसे होते हैं? बुध का कार्य है, छोटे छोटे बच्चों से संबंधित है ये। पूरे वर्ष आपको इन्हीं को खुश रखना है। इनको खुश रखेंगे तो ये अपनी राशि को ताकत दे करके रखेंगे। ग्रह इधर उधर आएंगे भी तो वो ग्रह आप पर अपना प्रभाव नहीं दे पाएंगे। आप जानते हैं यदि घर का मालिक स्ट्रांग हो, सशक्त हो, ताकतवर हो, देश का मालिक सशक्त हो, ताकतवर हो, तो ऐसे कंडीशन में छोटे छोटे लोग कुछ ज्यादा परेशान नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर घर का मुखिया, घर का मालिक ही सशक्त ना हो, ताकतवर ना हो, मानसिक रूप से स्ट्रांग ना हो, तो छोटे छोटे लोग भी आकर के परेशान कर जाते हैं। तो हमें क्या करना है इस राशि में 2021 को बेहतर करने के लिए? बुध को खुश करके रखना है। बुध छोटे छोटे बच्चों का कारक है। हर बुधवार को या महीने में एक बुधवार को आप क्या किया कीजिए, जाकर के छोटे छोटे बच्चों को कुछ फल दे दिया कीजिए, कुछ गिफ्ट दे दिया कीजिए, कुछ पेन पेंसिल बांट दिया कीजिए। आप देखेंगे आपका बुध खुश होगा, बुध प्रसन्न रहेगा तो आपकी राशि बेहतर होगी, आपका वर्ष बेहतर रखेगा। अब यहां पर क्या है, ये नहीं है कि हम बहुत सारे रत्न पहन लें, बहुत सारे रुद्राक्ष पहन लें, बहुत पूजा पाठ करा लें तो ही हम बेहतर हो सकते हैं। हम कई बार दूसरों के फेस पर मुस्कान दे करके भी अपने ग्रहों को बेहतर कर सकते हैं, अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं। तो 2021 का जो जनवरी महीना है, भूमि, वाहन इत्यादि के लिए बहुत फायदेमंद माह है। आप इसका लाभ जरूर प्राप्त कीजिए।
2021 फरवरी को लेकर के बात करें, ये माह आपके एजुकेशन की दृष्टि से बहुत अच्छा है। फॉरेन में पढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर कहीं अच्छी जगह पढ़ना चाहते हैं, तो निश्चित रूप से उसके लिए आप कोशिश कीजिए। पेपर में सफल नहीं हो पा रहे हैं, कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं, उसमें सफलता नहीं प्राप्त हो रही, इस महीने में किया गया प्रयास आपको बहुत अच्छी सफलता देने वाला होगा। एजुकेशन में व्यस्तता रहेगी। प्रेम संबंध को लेकर के भी ये माह बहुत बेहतर है। नई प्रेमी प्रेमिका से मुलाकात होने का सुंदर योग है। उसके साथ साथ संतान से संबंधित भी किसी कार्य के लिए किया गया प्रयास सफलता देने वाला होगा। संतान नहीं है उसके लिए प्रयास करना चाहते हैं, आईवीएफ इत्यादि इलाज कराना चाहते हैं, जो भी तरीका संतान के लिए किया जाएगा, संतान के जीवन को बेहतर बनाने के लिए कोई प्रयास करना है तो वो सारे प्रयास इस महीने में किया जाने चाहिए। फरवरी का महीना आपके लिए अनुकूल है। बात करेंगे मार्च के महीने की। मार्च महीने में थोड़ा सा हमें दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, भाग्य हमारा साथ नहीं देने वाला है। अनावश्यक रूप से लोग आपको परेशान करेंगे, बिना उसकी समस्याएं जो है अकारण ही समस्या आपके जीवन में पैदा होने वाली है। इस महीने में आपको कपूर का दान दुर्गा जी को जरूर करना है। कपूर का दान करते रहेंगे। बुधवार वाला वो जो उपाय बताया उसको चाहे महीने में एक ही बार कीजिए, वो जरूर करना है, लेकिन इस महीने में थोड़ा कपूर का भी दान कीजिए, आपके लिए सुंदर लाभ होने वाला है। बात करेंगे अप्रैल महीने की। ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा है। जीवन साथी से तनाव चल रहा था, मामला कोर्ट कचहरी तक पहुंच गया, तलाक वगैरह तक पहुंच गया, सुधारने का प्रयास कीजिए, आपको बहुत अच्छी सफलता प्राप्त होगी। उसके साथ साथ इस माह में शादी नहीं हो रही है, उसके लिए आप कोशिश कर रहे हैं, जरूर कीजिए, आपको अच्छी सफलता प्राप्त होने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जीवन साथी से संबंधित कोई भी कार्य इस माह में करना है, अप्रैल का महीना आपको अच्छे रिजल्ट देने के लिए तैयार है, आपको प्रयास करना चाहिए। प्रयास किस दिन करें? शुक्रवार को करें, अच्छा लाभ देगा। बात करेंगे मई के महीने की। यहां पर दिक्कत है, ध्यान रखिए, भाग्य साथ नहीं दे रहा है, भाग्य पूरी तरह से आपके विपरीत हो गया है। तो जो भी कार्य करना है बड़े सोच समझ करके करना है, बिना सोचे समझे कुछ भी नहीं करें। शास्त्र भी कहता है कि बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, और काम बिगाड़े आपनो जग में होत हंसाए। तो यहां पर जो हमें प्रयास करना है वो काफी सोच समझ करके करना है, तभी हम लाइफ में सफलता को प्राप्त कर पाएंगे। अब हम चलेंगे यहां पर जून के महीने में। जून के महीने में हम यहां पर प्रयास करते हैं, जून का माह हमारे लिए किस प्रकार रहने वाला है। जून का महीना हमारे लिए एक अनुकूल महीना रहने वाला है, सफलता देने वाला महीना रहेगा। मन में धार्मिकता उत्पन्न होगी, भाग्य पूरी तरह से आपके साथ रहने वाला है। धार्मिक चीजों में जो कार्य करने से मान लिया जाए पूजा पाठ करते थे उसका अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता था, तो पूजा पाठ कीजिए, इसमें आपको अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। भाग्य साथ होने के कारण जो कार्य बिगड़ रहे थे वो कार्य आपके बनने वाले हैं। धार्मिक यात्रा करेंगे, परमात्मा का आशीर्वाद प्राप्त करने का प्रयास करेंगे, निश्चित रूप सफलता प्राप्त होगी। बात करेंगे यहां पर जून के महीने की, एक मिनट, हाँ, वन टेक, अप्रैल, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ओके, जुलाई। बात करेंगे यहां पर हम जुलाई के महीने की। जुलाई के महीना अगर हम देखें तो हमारे लिए नौकरी को लेकर के बहुत सुंदर माह है। जुलाई के महीने में नौकरी संबंधित जो भी प्रयास करना है, नई नौकरी सर्च करनी है, ट्रांसफर करवाना है, प्रमोशन प्राप्त करना है, जिस प्रकार का भी प्रयास नौकरी के लिए किया जाएगा निश्चित रूप से सफलता देने वाला होगा। व्यापार इत्यादि से संबंधित जो भी प्रयास किए जाएंगे उसमें सफलता आपको मिलेगी। बात करेंगे अगस्त के महीने को, आर्थिक परिस्थिति को लेकर के, धन लाभ को लेकर के अगस्त का महीना आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। धन से संबंधित जितने भी कार्य करने, कहीं इन्वेस्टमेंट करनी है, कहीं से शेयर मार्केट इत्यादि में पैसा लगाना है, पैसा कहीं से प्राप्त करना है, कर्ज इत्यादि किसी को देना है या लेना है, ये सारी चीज़ें जो है वो अगस्त के महीने में आपको करना है, अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। सितंबर का महीना सिर्फ विदेश से संबंधित कार्य के लिए है, ध्यान रखिएगा। विदेश यात्रा करनी है, विदेश में कोई इन्वेस्टमेंट करनी है, विदेश से संबंधित बिजनेस करना है, विदेश से संबंधित जो भी कार्य करना है उसके लिए सितंबर महीने को सिलेक्ट करके रखिए, मजेदार होने वाला है, आपको अच्छी सफलता प्राप्त होने वाली है। बात करेंगे अक्टूबर के महीने को लेकर के। यहां पर अक्टूबर का महीना अपने आप को निखारने का है, अपने आप को आगे बढ़ाने का है। अपॉर्चुनिटी यहां पर खूब मिलने वाली है। बस आप मीडिया जगत में हैं तो आप अपने आप को निखारने का प्रयास कीजिए। एक तो शरीर वगैरह अगर पतला वतला होना चाहते हैं तो इस महीने में प्रयास कीजिए, आपको जो मोटापा है इस महीने में कम कर सकते हैं, शरीर की चमक इस महीने में ला सकते हैं। किसी पर इंप्रेशन जमाना है तो ये महीना आपके लिए बहुत ही सुंदर है। अक्टूबर के इस महीने को लेकर के देखा जाए तो ये महीना सिर्फ अपने आप को लोगों तक पहुंचाने का, लोगों से इंटरेक्शन का जो महीना है वो ये है। इंटरेक्शन और अट्रैक्शन दोनों चीज़ें इस महीने में हमें प्राप्त होने वाली है। तो अक्टूबर के महीने में हम इस पर जरूर प्रयास करें, हमारे लिए लाभप्रद रहने वाला है। अब हम बात करेंगे नवंबर के माह की। नवंबर का माह आर्थिक परिस्थिति को लेकर के हमारे लिए बहुत सुंदर है। परिवार में मांगलिक कार्य का आयोजन होने वाला है। मांगलिक कार्य के आयोजन के साथ साथ हमारे मन में प्रसन्नता रहेगी। मन प्रसन्न होने के साथ साथ बैंक से कर्ज इत्यादि प्राप्त करना चाहते हैं उसके लिए करें। खाने संबंधित कोई व्यवसाय करना चाहते हैं उसके लिए प्रयास करें। तो ये सारे महीने वो हैं जो हमारे जीवन में अच्छी परिस्थितियां लेकर के आने वाले हैं। तो आज के कार्यक्रम के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हम आप सब जो और रिसर्च कर रहे हैं Kanya Rashi पर उसकी जानकारी हम आप तक पहुंचा पाएं। जय श्री राम।